खंड सरकार में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, हाल ही में हरक सिंग रावत जी का बयान आया कि वे अगला चुनाव नहीं लड़ने वाले, उनके बारे में ये भी बताया गया और उनको हटा दिया गया भवा नेवमन्य सर निर्मान कल्यान कर्मकार कल्यान बोर्ड के अध्यक जैसे उन्हें सचिव और शमशीर जी को अध्यक्षपत पर बैठाया गया, मगर इसके बाद जो अंदर खाने खीचतान चल रही है वो दिखाई दी, हरक सिंग रावत जी ने कहा कि वे अगला चुनाव नहीं लड़ने वाले हैं, फिर उन्होंने कहा कि ये बयान कहा जा रह अध्यक्षपतर के जिस बाहर बहुत सारे कागस, बहुत सारी फाइले जला दी गए, और दीप्ती सिंग जो सच्चेव है, वो कह रही है, मुझे इस बारे में कोई ख़बर नहीं है, शमशेर जी जो है, अध्यक्ष उनको भी पता नहीं है, तो ये कागस कौन जला रहा है, क्यों जलवाए जा रहे है, ये भी बता दू कि शमशेर जो अध्यक्ष हैं, उन्होंने बैंक को ये भी कहा है, कि स्टॉक पेमेंट करने को कहा है, उन सभी पेमेंट्स के लिए जिसका वो डीटेल चाह रहे थे, और मंतरी हरक सिंग रावत अभी तक उनने वो फाइल नहीं कि कोट के तहट अगर जाच होगी, कोट की निगरानी में जाच होगी, तो बहतर होगा, अब इसमें देखे कि कागस जो जलाए गए हैं, ये कागस जस्ट ऑफिस के बाहर और उन्होंने जलाने के लिए छोड़ दी और हट गए, वहाँ पे नोटराइजड एफिडेविक्स हैं, उसमें बहुत सारे परसनल डीटेल्स वाले आधार कार्ड हैं और उन्हें आधा जलावा छोड़ दिया गया है, तमाम वेब पोर्टल्स और चैनल्स जिन्होंने उसको कवर किया है, वह उसमें कागस साब दिख रहे हैं, लोगों की शकले दिख रही हैं, उसमें लोग गरीब लोगों को मिलते हैं, और अब जरूरत है कि सरकार बताए कि ये कागस कौन से थे, क्यों जलाए गया, अगर आप आर्टिया डालेंगे तो ये कागसों के डीटेल आपको नहीं मिलने वाले, इसमें सरकार को जरूरत है कि अब ये बताए कि ये कागस क्यों जलाए गय और इसके पीछे कौन है इनके डिपार्टमेंट के लोगों को अगर ये नहीं पता है तो जिम्मेदारी किसकी होगी जिम्मेदारी उनकी भी जिम्मेदारी श्रम मंतरी हरक सिंह रावजी की भी होगी क्या ये कागज इसलिए जलाए गए क्योंकि सरकार चाहती है कि जो भ्रष्टाचार हुआ है हरक सिंग रावज जी के अध्यक्ष रहते हुए पर लोगों के सामने ना आए ताकि वो दिखाती रहे कि वो जीरो टॉलरेंस है भ्रष्टाचार के विरूद और उनके कारेकाल में कोई ब्रष्टाचार नहीं हुआ या कोई ऐसा तरीका हुआ जिसकी वजह से ब्रष्टाचार के आरोप जिनके उपर लग रहे हैं मंत्री जी के उपर उन्होंने वो कागज जला दिये तो बहुत सारी चीजे हैं ये पता लगाना जरूरी है क्या अंदर खाने जो अधिकार हैं वो मिले हुए हैं क्यों जलाए गए ये कागज ये सवाल है जिसका जवाब सरकार को देना पड़ेगा उतरा खंड की सरकार जीरो टॉलरेंस बिलकुल नहीं है ब्रष्टाचार के प्रती अगर होती तो ये कागज ना जलते अगर कागज जले हैं तो इसके बारे में पह इसकी responsibility उस बोड के अध्यक्ष सेचिव के साथ साथ उस department श्रम मंत्राले के मंतरी हरक सिंग रावत और इस सरकार के मुख्या त्रिवेंदर सिंग रावत है क्योंकि joint responsibility होती है ना joint responsibility तो आपको लेनी पड़ेगी ये सरकार चल रही है या क्या चल रही है जवाब दीजे